साउथ अफ्रीका के बाद फाइनली अब कप्तान रोहित शर्मा ने अफगानिस्तान के खिलाफ घोषित करी है खतरनाक भारतीय टीम। जी हां दोस्तों, अफगानिस्तान के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में रोहित शर्मा कप्तानी करते हुए नजर आने वाले हैं। तो वहीं पर हार्दिक पांड्या और सूर्य कुमार यादव इंजरी की वजह से अफगानिस्तान सीरीज से बाहर हो गए हैं। तो अब ऐसे में कप्तान रोहित शर्मा ने विराट कोहली लगायत कई दिग्गजों को शामिल करके बनाई है खतरनाक भारतीय स्क्वाड। तो आखिरकार कप्तान रोहित शर्मा को लेकर भारत के कौन कौन से सत्रह खिलाड़ियों को मौका मिला है, आज की इस वीडियो में आपको पूरा स्क्वाड बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार और हमारे चैनल Cricket Galaxy में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि भारत और अफगानिस्तान बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों का सीरीज कब, कहां और कितने बजे से खेला जाएगा। और इसी के साथ साथ मैं आपको बताने वाला हूं अफगानिस्तान के खिलाफ टीम इंडिया की फाइनल स्क्वाड। देखा जाए तो आज का वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, सो प्लीज यार वीडियो बिना स्किप किए लास्ट तक देखना। तो ऐसे में भारत और अफगानिस्तान बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज 11 जनवरी से लेकर 17 जनवरी तक खेला जाएगा, जिसमें पहला टी ट्वेंटी महामुकाबला 11 जनवरी को शाम 7 बजे मोहाली की बिंद्रा स्टेडियम में खेलता हुआ देखने को मिलेगा। तो वहीं पर दूसरा टी ट्वेंटी महामुकाबला 14 जनवरी शाम 7 बजे इंदौर में खेला जाएगा। और फाइनली तीसरा यानी कि आखिरी टी ट्वेंटी महामुकाबला 17 जनवरी को शाम 7 बजे बेंगलुरु के चिन्ना स्वामी स्टेडियम में खेलता हुआ देखने को मिलेगा। और आप यदि घर बैठे बैठे मोबाइल पर सभी मैचों का लाइव प्रसारण देखना चाहते हो तो मोबाइल पर आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देखने को मिल जाएगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि तीन के तीनों ही मैच कब, कहां और कितना बजे खेला जाएगा। बाकी चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बता देता हूं अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी के लिए टीम इंडिया की फाइनल स्क्वाड है। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सबने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हो तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दो और साथ ही साथ वीडियो को लाइक नहीं करे हो तो प्लीज यार वीडियो को एक लाइक कर दो। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गए मैं आपको पूरा स्क्वाड बता देता हूं। तो ऐसे में सबसे पहले नंबर एक पर मौका मिला है रोहित शर्मा को। जी हाँ दोस्तों, अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी में आपको रोहित शर्मा कप्तानी करते हुए देखने को मिलने वाले हैं। और देखा जाए तो रोहित शर्मा कप्तानी के साथ साथ काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी भी करते हैं। हालांकि पिछले एक साल से रोहित शर्मा टी ट्वेंटी में खेलते हुए देखने को नहीं मिले हैं, फिर भी दोस्तों उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी में काफी शानदार लय में बल्लेबाजी और कप्तानी करेंगे। कप्तान रोहित शर्मा के साथ साथ नंबर दो पर मौका मिला है विराट कोहली को। जी हाँ दोस्तों, फाइनली एक साल के बाद किंग कोहली टी ट्वेंटी फॉरेन में खेलते हुए देखने को मिलने वाले हैं। आने वाली टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 को ध्यान में रखते हुए बीसीसीआई ने विराट कोहली को टी ट्वेंटी में मौका दिया है। और देखा जाए तो विराट कोहली टी ट्वेंटी में काफी शानदार लय में साझेदारी बनाते हैं और लास्ट में आकर ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी कर देते हैं। इतना टाइम देखा जाए तो टी ट्वेंटी में सबसे ज्यादा रन विराट कोहली के ही नाम है। तो अब ऐसे में देखने लायक होगा कि अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी फॉरेन में विराट कोहली किस तरह से बल्लेबाजी करते हैं। ऐसे ही नंबर तीन पर मौका मिला है यशस्वी जायसवाल को।
जी हाँ दोस्तों, आए दिन यशस्वी जायसवाल काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे हैं। यशस्वी जायसवाल काफी आक्रामक लय में शुरुआत करने के लिए जाने जाते हैं, तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए बीसीसीआई ने अफगानिस्तान के खिलाफ यशस्वी जायसवाल को मौका दिया है। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ यशस्वी जायसवाल किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। ऐसे ही नंबर चार पर मौका मिला है विस्फोटक बल्लेबाज श्रेयस अय्यर को। जी हाँ दोस्तों, श्रेयस अय्यर भी काफी विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं। आप सबने वर्ल्ड कप में इनका बल्लेबाजी देखा ही होगा, पाँच सौ से भी अधिक रन बनाए थे और खास करके स्पिन के खिलाफ काफी लंबे लंबे छक्का लगाने के लिए जाने जाते हैं। और उम्मीद करते हैं कि श्रेयस अय्यर अफगानिस्तान के खिलाफ भी लंबे लंबे हिट लगाते हुए देखने को मिलेंगे। ऐसे ही नंबर पांच पर मौका मिला है wicket keeper batsman K Rahul को। और देखा जाए तो के राहुल भी काफी शानदार लय में क्लास लगाने के लिए जाने जाते हैं। आप सबने के राहुल की क्लास और फिलिक्स शॉट देखा ही होगा, काफी शानदार लय में लगाते हैं। और ओवरऑल देखा जाए तो के राहुल जब से मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी कर रहे हैं काफी शानदार लय में प्रदर्शन करते हुए देखने को मिले हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक होगा कि टी ट्वेंटी में वो भी मिडल ऑर्डर में के राहुल किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। ऐसे ही नंबर छह पर मौका मिला है शुभमन गिल को। जी हाँ दोस्तों, शुभमन गिल भी काफी शानदार लय में क्लास लगाने के लिए जाने जाते हैं। हालांकि इतना टाइम शुभमन गिल बहुत ज्यादा आउट फॉर्म में चल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ना ओडीआई में रन बना पा रहे हैं ना टेस्ट फॉरवर्ड में। फिर भी दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ बीसीसीआई ने शुभमन गिल को मौका दिया है। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ शुभमन गिल कुछ खास बल्लेबाजी कर पाते हैं या फिर नहीं। नंबर छह पर मौका मिला है wicket keeper batsman Ishan Kishan को। जी हाँ दोस्तों, ईशान किशन भी काफी आक्रामक लय में बल्लेबाजी करते हैं। खास करके देखा जाए तो टी ट्वेंटी फॉरवर्ड में ईशान किशन ओपन करते हुए देखने को मिलते हैं। लेकिन दोस्तों आए दिन देखा जाए तो ईशान किशन मिडल ऑर्डर में भी काफी शानदार लय में प्रदर्शन करते हुए देखने को मिले हैं। और उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ भी ईशान किशन काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करेंगे। ऐसे ही नंबर आठ पर मौका मिला है बैटिंग ऑलराउंडर शिवम दुबे को। जी हाँ दोस्तों, हार्दिक पांड्या अपनी इंजरी को लेकर जूझ रहे हैं, तो हार्दिक पांड्या के जगह पर मौका मिला है शिवम दुबे को। और देखा जाए तो शिवम दुबे भी फास्ट बॉलिंग करते हैं और ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए लंबे लंबे छक्का लगाने के लिए जाने जाते हैं। लेकिन दोस्तों अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ शिवम दुबे किस तरह से प्रदर्शन करते हैं। ऐसे ही नंबर नाइन पर मौका मिला है फिनिशर किंग रिंकू सिंह को। जी हाँ दोस्तों, रिंकू सिंह भी काफी ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए गेम को फिनिश कर देते हैं। और देखा जाए तो Rinku Singh T twenty world cup 2024 के लिए प्रबल दावेदार भी होने वाले हैं, क्योंकि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में रिंकू सिंह फिनिशर का भूमिका निभाते हुए देखने को मिलने वाले हैं। और उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ भी विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए गेम को फिनिश करेंगे। ऐसे ही नंबर दस पर मौका मिला है बैटिंग ऑलराउंडर अक्षर पटेल को। जी हाँ दोस्तों, अक्षर पटेल स्पिन गेंदबाजी के साथ साथ ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी भी करते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो अक्षर पटेल काफी शानदार लय में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं। लेकिन दोस्तों अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ अक्षर पटेल कितना विकेट चटकाते हैं। ऐसे ही नंबर ग्यारह पर मौका मिला है बैटिंग ऑलराउंडर रविंद्र जडेजा को।
जी हाँ दोस्तों, जडेजा भी स्पिन गेंदबाजी के साथ साथ काफी आक्रामक लय में बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं। ओवरऑल देखा जाए तो रविंद्र जडेजा एक परफेक्ट ऑलराउंडर हैं, क्योंकि फील्डिंग भी काफी शानदार लय में कर लेते हैं और उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ भी रविंद्र जडेजा काफी शानदार लय में प्रदर्शन करते हुए देखने को मिलेंगे। ऐसे ही नंबर बारह पर मौका मिला है स्पिन गेंदबाज रवि बिश्नोई को। जी हाँ दोस्तों, रवि बिश्नोई कम इकोनॉमी के साथ गेंदबाजी करते हुए विकेट चटकाने के लिए जाने जाते हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ रवि बिश्नोई किस तरह से गेंदबाजी करते हैं। नंबर तेरह पर मौका मिला है चाइना मैन कुलदीप यादव को। जी हाँ दोस्तों, आए दिन देखा जाए तो कुलदीप यादव काफी शानदार लय में गेंदबाजी करते हुए विकेट चटकाते हुए देखने को मिले हैं और उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ कुलदीप यादव किसी न किसी मैच में कम से कम चार से पांच विकेट चटकाने वाले हैं। नंबर चौदह पर मौका मिला है लेफ्ट हैंडर तेज गेंदबाज अर्शदीप सिंह को। जी हाँ दोस्तों, अर्शदीप सिंह भी पावर प्ले में काफी शानदार लय में स्विंग कराते हैं और डेथ ओवर में आर्कर डालते हुए विकेट चटकाते हैं। आए दिन से देखा जाए तो अर्शदीप सिंह टी ट्वेंटी में स्पेशलिस्ट गेंदबाज बन चुके हैं और उम्मीद करते हैं कि अफगानिस्तान के खिलाफ अर्शदीप सिंह काफी शानदार लय में गेंदबाजी करते हुए देखने को मिलेंगे। ऐसे ही नंबर पंद्रह पर मौका मिला है यॉर्कर किंग जसप्रीत बुमराह को। जी हाँ दोस्तों, जसप्रीत बुमराह भी पावर प्ले में काफी शानदार लय में गेंदबाजी करते हुए विकेट चटकाते हैं और डेथ ओवर में तो बैट्समैन की कमर तोड़कर रख देते हैं। तो अब ऐसे में देखने लायक हुआ कि अफगानिस्तान के खिलाफ जसप्रीत बुमराह किस तरह से गेंदबाजी करते हैं। ऐसे ही नंबर सोलह पर मौका मिला है मुकेश कुमार को। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद शमी इंजर्ड हैं, इसी की वजह से मुकेश कुमार को मौका मिला है और देखा जाए तो मुकेश कुमार भी काफी शानदार लय में वेरिएशन डालते हुए विकेट चटकाते हैं और डेथ ओवर में आर्कर डालते हैं और उम्मीद करते हैं कि मुकेश कुमार अफगानिस्तान के खिलाफ शानदार लय में गेंदबाजी भी करते हुए देखने को मिलेंगे। और फाइनली नंबर सत्रह पर मौका मिला है मियां मैजिक मोहम्मद सिराज को। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद सिराज भी पावर प्ले में काफी शानदार लय में स्विंग कराते हुए विकेट चटकाते हैं और डेथ ओवर में वेरिएशन डालते हैं। हालांकि मोहम्मद सिराज कभी कभी पीट जाते हैं, फिर भी दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो मोहम्मद सिराज शानदार लय में गेंदबाजी करते हैं। तो दोस्तों ये रहा अफगानिस्तान के खिलाफ तीन टी ट्वेंटी मैचों के लिए टीम इंडिया की फाइनल स्क्वाड। तो ये स्क्वाड आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, आपको क्या लगता है कि टीम इंडिया अफगानिस्तान के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज जीत पाएगी या फिर नहीं, अपना कीमती राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।